नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार के ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी सुपर टीईटी की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं। काफी अच्छी गाइड है ये, इसमें पाँच हजार से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हुए हैं और इसी पुस्तक में आपको चार महीने का करंट अफेयर भी मिलता है। चक्षु प्रकाशन की इस पुस्तक में दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार अठारह में जो भर्ती आई थी अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, उसका सॉल्व पेपर भी इसमें दिया हुआ है। एक बात और बता दूं कि सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको चक्षु प्रकाशन की ये पुस्तकें मिल जाएंगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। वैसे यहाँ पर देखिए, इसमें एक चार्ट के माध्यम से ये बताया गया है कि दो हज़ार उन्नीस में जो भर्ती आई थी और दो हज़ार अठारह में जो भर्ती आई थी अड़सठ हज़ार पाँच सौ, इस किस किस लेसन से कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए थे और कितने पूछे जाते हैं, यहाँ पर एक ग्राफ के द्वारा प्रत्येक विषय को बताया गया है, चाहे वो Hindi हो, English हो या विज्ञान हो या करंट अफेयर हो या गणित हो, तो इसको भी आप लोग देख सकते हैं। और गाइड तो आती है, सॉल्व पेपर भी आता है सुपर टीईटी का, ये देख लीजिए, प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो इसको भी आप लोग ले सकते हैं। इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। खबर की शुरुआत करेंगे महत्वपूर्ण सूचना से। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक दिन में मरीज अब सत्ताईस हजार पार, आज से किशोरों को टीका। सरकार ने किशोरों के टीकों को घालमेल से बचाने के लिए अलग केंद्र बनाने को कहा और यहाँ पर कोरोना संक्रमण जो लगातार बढ़ रहा है उसके बारे में जानकारी दी गई है। जैसे यहाँ पर नैनीताल के एक नवोदय विद्यालय में पच्चीस बच्चे संक्रमित पाए गए हैं, एक दिन में दो सौ चौरासी की मौत हो गई है और केरल में सबसे ज़्यादा मौतें हुई हैं। ओमिक्रॉन के भी देश में कुल पंद्रह सौ पच्चीस मरीज मिले हैं। लिखा है कि देश में सोमवार से किशोरों को कोरोना का टीका लगाने का अभियान शुरू हो रहा है। केंद्र सरकार ने राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों को पंद्रह से सत्रह वर्ष के किशोरों के लिए अलग केंद्र बनाने की हिदायत दी है ताकि टीकों का घालमेल न हो। इस बीच रविवार सुबह तक देश में कोरोना के सत्ताईस हजार पाँच सौ तिरपन नए मामले मिले हैं। सुप्रीम कोर्ट, यहाँ पर लिखा हुआ कोर्ट रूम सुनवाई पर दो हफ्ते की रोक लग गई है और इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी आज से अब वर्चुअल सुनवाई ही होगी। कोरोना की वजह से बढ़ते मामलों को देखते हुए हरियाणा और बंगाल के सभी स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए गए हैं। दिल्ली में पहले ही बंद कर दिए गए थे। कोरोना संक्रमण की सूचना देने का मतलब आप लोगों को डराना नहीं है, बल्कि सतर्क करना है, इसलिए आप लोग सतर्क रहें, एहतियात बरतें। लिखा है देखिए, यूपी में हर दूसरे दिन दोगुना हो रहे मरीज, आज से किशोरों को टीका। प्रदेश में, उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, प्रदेश में पाँच सौ बावन संक्रमित, बाईस दिन बाद एक मरीज की मौत। दिल्ली में तीन हजार एक सौ नए मरीज मिले हैं और गाजियाबाद में अट्ठासी नए मरीज मिले हैं, तो वाराणसी में चौदह। तो अलग अलग शहरों में भी कोरोना का जो संक्रमण है वो देखने को मिल रहा है। अगली सूचना है, दरोगा भर्ती की जांच के लिए सड़क पर उतरे अभ्यर्थी प्रदर्शन। दरोगा भर्ती 2021 में धांधली का आरोप लगाते हुए सीबीआई जांच की मांग को लेकर के रविवार को प्रतियोगी छात्र सड़क पर उतर आए। अभ्यर्थियों ने बालसन चौराहे पर घंटों प्रदर्शन किया और मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन भी प्रेषित किया। निर्णय लिया गया कि इस मुद्दे पर सोमवार से प्रदेश व्यापी हस्ताक्षर अभियान चलाया जाएगा। युवा मंच के बैनर तले बालसन चौराहे पर जुटे प्रतियोगी छात्रों ने आरोप लगाया कि दरोगा भर्ती 2021 की ऑनलाइन परीक्षा में व्यापक पैमाने पर धांधली हुई है और इसकी समयबद्ध सीबीआई जांच होनी चाहिए। जांच में धांधली की पुष्टि होने पर पुनर्परीक्षा कराए जाने के साथ भ्रष्टाचार में संलिप्त अधिकारियों एवं अन्य लोगों के खिलाफ कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। प्रतियोगी छात्रों ने कहा कि प्रदेश में नकल माफियाओं पर कोई अंकुश नहीं है और इसी वजह से ज्यादातर भर्ती परीक्षाएं भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ती चली जा रही हैं। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। UPSSSC में आज तक का सबसे बड़ा धरना प्रदर्शन होने जा रहा है विभिन्न भर्तियों को पूरा करवाने के लिए। एक बात और बता दूं कि वीडियो को आप लोग पूरा देखने की कोशिश करें और जो छात्र वीडियो को शेयर कर सकते हो विभिन्न फेसबुक ग्रुप में, विभिन्न व्हाट्सएप ग्रुप में, तो आप लोग शेयर भी कर दिया करें। जहां पर पुरानी भर्तियों की मांग को लेकर के विद्यार्थी तो पहुंच ही रहे हैं। जूनियर असिस्टेंट 2016 एएसओ परीक्षा की तारीख घोषित करने के लिए बोरिंग टेक्नीशियन के जो छात्र हैं वो भी आज काफ़ी संख्या में पहुंच रहे हैं। फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षा तिथि नहीं घोषित हो रही है, उसके भी छात्र पहुंच रहे हैं और वहीं पर नई भर्ती के लिए भी विद्यार्थी वहां पर पहुंच रहे हैं। नई विद्या नई भर्ती ये लिखा हुआ एजीटीए केंद्र सुपरवाइजर पाठ्यक्रम एवं विज्ञप्ति घोषित करें, आश्वासन नई तारीख चाहिए तीन जनवरी पिकअप भवन। आज बहुत सारे विद्यार्थी लोअर पीसीएस मेंस 2019 लोअर मेंस 2019 के जो छात्र हैं वो भी पहुंच रहे हैं कि उनका परिणाम आखिरकार घोषित क्यों नहीं किए जा रहे, जबकि मुख्य परीक्षा में बहुत कम छात्र थे। अगली जो सूचना है वो दैनिक जागरण समाचार पत्र की है, जिसमें लेखपाल भर्ती के बारे में जानकारी दी गई है। यूपी में लेखपाल भर्ती का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों की अच्छी खबर, नोटिफिकेशन डेट को लेकर के जानिए अपडेट। UPSSSC की तैयारी थी कि एक तारीख को जो है इसका जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया जाए, लेकिन बहुत सारे जो मेंबर हैं वो नहीं आ पाए। एक तारीख को नया वर्ष था तो कुछ कर्मचारी छुट्टी पर चले गए और इसका जो विज्ञापन है वो नहीं निकल पाया। जानकारी निकल करके आ रही है कि आज या कल में जो इसका नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया जाएगा और इसी के बारे में आज के समाचार पत्रों में भी जानकारी दी गई है। ये जा, दैनिक जागरण समाचार पत्र है जिसमें लिखा हुआ है कि उम्मीद थी कि राजस्व लेखपाल के सात हज़ार आठ सौ बारह पदों के लिए भर्ती के लिए दिसंबर में ही विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। योगी सरकार चाहती है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले ही राजस्व लेखपाल भर्ती की जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाए। इसकी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। लिखा हुआ कि बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सोमवार या मंगलवार को एक या दो दिन में ही लेखपाल भर्ती के सात हजार आठ सौ बयासी पदों पर आयोजित भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर सकता है। और ऐसे में कैंडिडेट्स को सलाह दी जाती है कि वो आयोग की वेबसाइट पर विजिट करते रहें। तो ये सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर जो भर्ती का विज्ञापन है वो एक या दो दिन में जारी हो सकता है। वहीं पर ये भीड़ जो आप देख रहे हैं ना, ये स्टेशन की है, रेलवे स्टेशन की है, अलग अलग शहरों की है। प्रयागराज से बहुत सारे विद्यार्थी आ रहे हैं, वाराणसी से बहुत सारे विद्यार्थी आ रहे हैं, आजमगढ़ से बहुत सारे विद्यार्थी आ रहे हैं और इन विद्यार्थियों की मांग है कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती संतानवे हजार पदों पर होनी चाहिए। और इस भीड़ से आप लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आज कितना बड़ा प्रदर्शन होने वाला है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। आसपास के सभी जिलों के, प्रयागराज समेत बहुत सारे जिलों के जो रेलवे स्टेशन है उनका रात भर यही हाल रहा है। सभी ट्रेनें लगभग फुल रही हैं।
लगना लगभग लगभग तय है। अगर अभी भर्ती नहीं आई तो चुनाव के बाद जो सरकार भर्ती देगी। आप खुद सोचिए तो चुनाव जो सरकार चुनाव के पहले भर्ती नहीं दे रही है, चुनाव के बाद क्यों भर्ती देगी? इसलिए आचार संहिता से पहले विज्ञापन जारी करवाना है। और हम सभी साथियों से आग्रह करेंगे कि आप लोग दस बजे तक इको गार्डन लखनऊ अवश्य आइए। दस बजे तक इको गार्डन लखनऊ अवश्य आइए। यह पूरी प्रयागराज की भीड़ जो पीछे दिखाई दे रही है, ये पूरे साथी।
ये जो भीड़ आप लोग देख रहे हैं ये प्रयागराज रेलवे स्टेशन की भीड़ है। और लेकिन इन छात्रों से कहूँगा कि कोरोना भी बढ़ रहा है, सभी विद्यार्थी जो हैं मास्क वगैरह लगा रहे हैं, कोरोना का संक्रमण का पालन करें और अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहें, इसका इसको भी थोड़ा सा ध्यान देते रहें। और अब हम लोग तो ये देखिए रेलवे की बोगी हैं, ये पूरी फुल है छात्रों से, छात्राओं से, छात्राएं भी काफ़ी संख्या में जा रही हैं इस बार। अगली सूचना है जो 6000 की सूची जारी होनी है एससी, एसटी और ओबीसी की। एसटी की तो नहीं जारी हो पाएगी क्योंकि छात्र ही नहीं थे योग्य, और एससी और ओबीसी की सूची जारी होनी है। तो उसके बारे में लिखा हुआ है कि आरक्षित वर्ग की चयन सूची आज, तो वहीं पर जानकारी निकल करके आ रही है कि आज भी ये सूची जारी नहीं हो पाएगी। बड़ा मुश्किल है, जारी हो भी सकती है, आयोग का काम कर रहा है, अधिकारी काम कर रहे हैं, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो सूची जारी हो जाएगी। वैसे सिक्सटी और फोर्टी परसेंट का है कि सिक्सटी परसेंट जारी नहीं हो सकती है और फोर्टी परसेंट जारी हो सकती है। लिखा बेसिक शिक्षा में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में आरक्षण विसंगति दूर करने के बाद आरक्षित वर्ग के चयनित अभ्यर्थियों की सूची सोमवार को जारी कर दी जाएगी। आज के बारे में यहाँ पर लिखा है। तो वहीं पर अन्य समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई है कि सूची आज सार्वजनिक होने के आसार कम है। विसंगति होने से चयनित नहीं हो सके थे करीब छह हज़ार आरक्षित अभ्यर्थी। सरकार ने कहा था कि हम छह हज़ार की जो सूची है वो ओबीसी और एससी को दे देंगे, लेकिन वहीं पर बहुत सारे अभ्यर्थी और आ गए हैं जो दावा कर रहे हैं कि नहीं नहीं ये हमको स्वीकार ही नहीं है, हमको तो अठारह हज़ार पद चाहिए। यानी कि जिस कट ऑफ पर जनरल का हुआ है उस कट ऑफ के नीचे हमको सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन चाहिए। अभी तक केवल शायद ढाई हज़ार या तीन हज़ार विद्यार्थियों का चयन हुआ, ये तीन परसेंट रिजर्वेशन हुआ। इस हिसाब से इनकी लगभग अठारह हज़ार सीटें और बनती हैं। इसी को लेकर के पेच फंस गया है। सरकार को लगता है कि ऐसा ना हो कहीं कि फिर विद्यार्थी विद्रोह करने लगे और हंगामा हो, चुनाव का समय है, ओबीसी वोट बैंक नाराज हो और इसी की वजह से इसमें लगातार देरी होती चली जा रही है। और अब तो संभावना भी लगने लगी कहीं ये छः हज़ार की सूची भी ना फंस जाए, पूरी भर्ती ना फंस जाए। लिखा बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में नियुक्ति पाने के दावेदार लगभग छः हज़ार अभ्यर्थियों की सूची सोमवार को सार्वजनिक होने के आसार कम है। कहा जा रहा है कि इस मामले में न्याय विभाग से मार्गदर्शन लिया जा रहा है, इसलिए छूटे चयनितों की सूची बनाने में विलंब हो रहा है। ज्ञात हो कि सूची का वेबसाइट पर प्रकाशन 30 दिसंबर को ही होना था, लेकिन अपरिहार्य कारणों से ऐसा नहीं हो सका। टीईटी तेईस को ही होगी। लिखा तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने डीआईओ को भेजा पत्र। पेपर लीक होने से नवंबर में निरस्त हुई थी परीक्षा, पुराने केंद्र पर होगी परीक्षा। प्रश्न पत्र लीक होने से निरस्त शिक्षक पात्रता परीक्षा अब तेईस जनवरी को ही होगी। तो अगर कोरोना बहुत ज़्यादा बढ़ा तभी कुछ हो सकता है, नहीं तो जो टीईटी की जो परीक्षा है वो समय पर ही होगी। टीजीटी पीजीटी के बारे में जानकारी निकल करके आ रही है कि चयन बोर्ड सोच रहा है कि जनवरी के महीने में ही किसी तरीके से भर्ती का जो विज्ञापन है वो निकाल दे। जैसे ही समायोजन पूरा हो जाएगा 2016 का और 21 का, उसके तुरंत बाद 16 का, उसके तुरंत बाद जो है विज्ञापन निकालने की योजना है। अब ये देखना है कि इसमें क्या करता है चुनाव आयोग, कब से लगती है आचार संहिता। अगर आचार संहिता जल्दी लग जाएगी तब तो विज्ञापन जारी होना मुश्किल है। अगर आचार संहिता में थोड़ा सा देरी लगती है या छः या सात तारीख के बाद आचार संहिता लगती है, आठ तारीख के बाद लगती है, तो हो सकता है कि जितने पदों का अधियाचन आया है उतने पदों पर ही विज्ञापन भी जारी कर दिया जाए। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।